असलामों अलेकुम दोस्तों आप देख रहे हैं आस्टोहिलिंग और मैं हूँ आपका होस्ट मिर्जा हमजा आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका दिन बुद्ध कैसा रहेगा 27 नवंबर आपके लिए कैसा रहेगा तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं अभी सब्सक्राब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताके हमारी नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें साथी साथ आप हमारे फेस्बुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं जिनके लिंक्स आपको निचे डिस्क्रेप्शन में मिल जाएंगे बुरज हमल सियारा कमर की बुरज मिजान में मुझूदगी आपकी जिन्दगी को मुनज्जम और सबर से काम लेने में मदद देगी आपके साथी और घर वाले आपके इस रवये से काफी ज्यादा हैरान होंगे पिछले कुछ दिनों से आप अपने कंट्रोल को खो रहे हैं सबर से काम ना लें और कहीं न कहीं वाकूफ लोगों की तरहां अपने मजाज में उतार चड़ाओ लाते रहेंगे और इन सब चीजों के लिए आप दूसरों को बिलकुल भी कसूरवार नहीं ठहरा सकेंगे कारोबारी जिन्दगी से मुंसलिक अफराद चूंके दूसरों के एहकामात को बिलकुल नहीं मानते हैं इसलिए जो भी परेशानियां आप की जिन्दगी में आएंगी वो सब आरजी होंगे बुरज सौर आज सियारा कमर की बुरज मिजान में मुझूदगी आप के लिए उदासी का मौजब बन सकती है आप आमदनी को असाइशात के लिए इस्तमाल करने पे राजामन्द होंगे और फैमली वाले इस बास से आप से अमादा नहीं होंगे आमदनी के बेहतर इस्तमाल के लिए नजरियात को पेश करेंगे अक्सर अकाद ऐसा होता है कि आप अपने मुतालबात को लेकर किसी की बात सुनना पसंद नहीं करते हैं और महबत के मुआमलात में बहस मुबासों का सामना करना पड़ सकता है आपका नजर अंदास करना ही आपके लिए बेहतर होगा बुरच जोजा गरेलू नचाकी आपकी जिन्दगी में शामिर रहेगी इस से आपको गेर जरूरी तनाजात और जजबास से खुद को महफूज रखना होगा वरना दिन के इक्ताम पर आप मुकमल तोर पर ठक जाएंगे सियारवी महरकात आपको सकून तलाश करने में मदद देगी और ये सब चीजें आपकी साथी की गलतियों से ना होगा इस बारे में आप खुद से सवाल करें महबत के मुआमलात में छोटे छोटे जगडों से परहेज करें माली जिन्दगी में माजी में जिन भी जगडों का सामना आपको करना पड़ा था वो अल्ला के करम से आज खतम हो जाएगा बुरच सर्तान इस बुरच से मुंसलिक अफराद आज छोटे छोटे हसास मसलों को लेकर खुद मुश्किल में डाल लेंगे लेकिन आपके प्यारों को इन जगडों को तूल नहीं देना चाहिए सियारवी महरकात की वज़ा से आज आप अपने साथी से मैयूस हो सकते हैं मुख्बत के मुआमलत में नाजुक सुर्तिहाल का सामना करना पड़ सकता है मौतात रहें और गैर जरूरी गलत फहमियों से खुद को दूर रखें मुस्तक्बिल के हवाले से आज गैर जरूरी सरगर्मियों को फरोग देंगे अपनी कारकरदगी को बेहतर करें तब ही अपने सिनियर्ज को मतवज़ा कर सकेंगे किसानों के लिए आज का दिन फाइदा मन रहेगा आपकी काश्ट काफी ज्यादा फाइदा मन रहेगी बुरच असद आपके सितारे में आपका अंसर है अपने काम को करने से पहले दूसरों से पूछना आपको बिलकुल पसंद नहीं होगा आप खुद मुख्तार तबीयत के मालिक हैं और अपने इर्दगिर्द किसी भी किसम की हद को बरदाश नहीं करेंगे आप सिर्फ और सिर्फ खुद पे अपनी हुकमरानी को ही पसंद करेंगे स्यारवी महरकात आपके लिए मुख्तलिफ एकदामाद करेंगे मुख्त के मुख्तलिफ में आपकी खुआशात का एहतराम किया जाएगा अपने मकासद को बिल्कुल भी ना भूले और जिन्दगी को बहतर तरीके से सर अंजाम देने की कोशिश करें कारोबारी जिन्दगी में पेश्यवराना मुख्किलात प्रेशर में अजाफा करने का बाइस बन सकती है आज आप अपने कंट्रोल को खो सकते हैं सुर्तिहाल के बारे में बहुत ज्यादा तनकीद होना आप के लिए परेशानियों को खड़ा करेंगे लेकिन आज सियारा मिजान की मजूदगी आप की तवानाई को इस्तमाल करने में मदद देगी मुख्बत के मुआमलत में आप खुद को काफी ज्यादा नजर अन्दास महसूस करेंगे लेकिन अपने तलुकास से आप नाखुश बिलकुल नहीं है मुस्तक्बिल के हवाले से आज का दिन आप के लिए काफी फाइदा मन रहेगा तमाम मुआमलत आप के हक में होंगे जमीन की खरीदो फ्रोक्त के लिए आज का दिन काफी फाइदा मन रहेगा लेकिन आज सिहत के हवाले से आपको कुछ मुछिलात का सामना करना पड़ सकता है बुरच मिजान सियारा कमर की बुरच मिजान में मुझूदगी आपके काम के भोज में काफी ज्यादा अजाफे का बाइस बनेगी किसी भी मुआमले में गैर जिमेदारी का मुझाहिरा ना करें अपनी कारकर्दगी के बारे में सोचें मुभबत के मुआमलात के लिए थोड़ी मुश्किलाथ आ सकती है साथी का रवया आपको परिशान करेगा मुस्तक्बिल के हवाले से काम का बोज आप पर बढ़ा रहेगा जो नताइच आप तवक्को कर रहे थे मुआमलत उसके बराख्स हो सकते है माली जिन्दगी आप अपनी मुआमलत की वज़ा से अच्छी कर सकेंगे प्रॉप्टी की खरीदो फ्रोक्त के लिए आज का दिन फाइदा मन रहेगा जमीनी सरमाया कारी लाजमी फाइदा मन साबित हो गए बुरच अक्रब आज इस बुरच से मुझलिक अफराद को मुआमलत के लिए उक्साया जाएगा साथी और आप के दर्मियान जजबात मुझाकरात का तबादला होगा जिद्धी होने की वज़ा से अपने खांदान की तवज्जो के साथ साथ अपनी बात को पूरा करवाना चाहेंगे साथी से इन बातों की तवक्व ना रखें के कोई आपके मुआमलत को हल करने की टेंचन लेगा आप खुद को मजबूत करें और अपने लिए इकदामाद करना सीखें मुझबत के मुआमलत में साथी के भरोसे पर ना रहें कारोबारी जिन्दगी में इस बुरच से मुंसलिक अफराद के लिए तरक्की फाइदामन साबित हो सकती है बुरच कौस सियासी लिहास से आपकी जिन्दगी में काफी सारी तबदीलिया आएंगे सियारवी महरकात की वज़ा से आपकी हुसला फजाई भी की जाएगी अपने मुआमलत में मुस्बत तबदीलियां कर सकेंगे आपको काफी सुर्टहाल से गुजरना पड़ेगा मुआबत के मुआमलत में हसल से खुद को दूर रखें इस बुरज से मुंसली कफराद का साथी के साथ बहस मुबासे हो सकते हैं मुस्तक्बिल के हवाले से आपको और ज्यादा एकदामात करने पड़ेंगे खुद को प्रेशर में ना डाले तरक्की आइस्ता आइस्ता आपके मुकदर में आएगी बुरज जदी आज सियारवी महरकात की वज़ा से अपनी निजी जिन्दगी में तलुकात को बेहतर करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है जो के आपकी मायूसी की वज़ा भी बन सकता है आपको ऐसा लगता है के आपकी जिन्दगी में कुछ उधार है इसकी पहली वज़ा अल्ला ताला से दूरी अल्ला के इलावा बाकी चीजों पर यकीन ना रखें ये आप के लिए मुश्किलात कड़ी करेंगे कारोबारी जिन्दगी में आपके हलात आज कदरे बेहतर हो सकेंगे लेकिन हद से ज्यादा काम आपकी सहत की खराबी की वज़ा बन सकता है किसी भी किसम की बमारी से बचने के लिए इस बुरच से मुश्लिक अफराद को अपनी सहत का खास ख्यार रखना पड़ेगा बुरच दिलू आज इस बुरच से मुश्लिक अफराद अपनी तहमल मजाजी को कहीं न कहीं खो देंगे और ऐसा तब मुम्किन होगा जब हलात आपके कंट्रोल में नहीं रहेंगे किसी भी चीज के बारे में ज्यादा ना सोचें अल्ला ताला पर भरोसा रखें अपने कारोबारी मुआमलत को बेहतर बनाने की जरूरत है मुख्बत के मुआमलत में आज गेर जरूरी बहस मुबासे हो सकते हैं लिहाजा मुटात रहें मुस्तक्बिल के हवाले से अपने मकासद को टारगट करें और इन पर इकदामात शुरू करें माली लिहाज से प्राप्टी को खरीदने के लिए आज का दिन ठीक नहीं है बुरच होद आज सियारा कमर की बुरच मिजान में मजूदगी आपके करीबी रिष्टेदारों के लिए हस्द पैदा कर सकता है नए नजरियात को हरगिस नजर अंदास ना करें आज आपका वजदान काफी ज्यादा मजबूत होगा और नजरियात भी आपके लिए फाइदामन साबित होंगे मुपत के मुआमलत में अपने साथी की बातों को नजर अंदास ना करें साथी आपकी तवज़ों को हासिल करने का मुंतजिर है मुस्तक्बिल के हवाले से अपनी कोशिशों को जारी रखें और काम्याबी को हासिल करने के लिए आपको आज सफ्त महिनत करना पड़ेगी माली लिहास से आपको मनाफा हासिल होगा दोस्तों अगर आपको यह वडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और हमारी निया आने वाली वडियो देखने के लिए हमारे चैनल आस्टो लिंक को सब्सक्राइब कर लें अलाहाफिज